सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों पोस्टमैन इंडियन डाक में नई भर्ती सामने निकल कर आई है ऑल इंडिया ऑल स्टेट में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि पोस्टमैन में जो नई भर्ती, डाक विभाग में नई भर्ती जो सामने निकल कर आई है टेंथ पास वालों के लिए, दोस्तों उम्र रखा गया है 18 साल से लेकर 40 साल और केवल टेंथ पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सारे बच्चों ने ऑनलाइन अप्लाई, क्योंकि इसका ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया है। तो दोस्तों आइए इस वीडियो में जानते हैं कि टेंथ में कितने प्रतिशत वालों को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। दोस्तों ये भर्ती हर साल आती है, लेकिन पोस्ट खाली की खाली रह जाती है। किस कारण से? आप लोग ये इन, ये इंडियन जो जीडीएस की भर्ती है आप लोग देखते होंगे कि दोस्तों हर साल ये भर्ती आती है और साल में लगभग दो बार डाकिया की भर्ती, पोस्टमैन की भर्ती आ ही जाती है अच्छे खासे पद लेकर। देखिए पोस्ट की संख्या चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस है, सबसे ज्यादा पद यूपी में है, पच्चीस हजार प्लस पोस्ट उत्तर प्रदेश में है। तो आइए जानते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, टेंथ में कितने प्रतिशत वालों को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। दोस्तों यदि आप लोग इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो दोस्तों बता दें आपको इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले एक चीज बता दें कि कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, आपको साइकिल चलाना आना चाहिए और जो लोकल लैंग्वेज है वह बोलना आना चाहिए। और दोस्तों इस भर्ती में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो भाई आप अपने गांव मोहल्ले घर आंगन में रहकर जॉब कर सकते हैं। मेरा कहना यह है कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट में, आप अपने तहसील में रहकर जॉब कर सकते हैं, अपने घर से रहकर इस जॉब में आप काम कर सकते हैं। दोस्तों ये जो डाक की भर्ती है, इंडियन पोस्टमैन की भर्ती है। और देखिए इसमें आपको जो वर्दी मिलेगा ऐसा वर्दी मिलेगा, देखिए डाकिया की वर्दी है और ऐसा वर्दी मिलेगा और एक साइकिल लेकर भाई आपको चिट्ठी पहुंचाना है। जिस भी बीएसएफ सीएसएफ जितने भी डिफेंस वाले बच्चों का ज्वाइनिंग लेटर आएगा उनको घर तक आपको पहुंचाना है ज्वाइनिंग लेटर। तो भाई काम बहुत अच्छा है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यह है ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस शेड्यूल 1 जुलाई 2024। पोस्ट की संख्या आप लोगों को पता है कि इस भर्ती में जो पोस्ट की संख्या है वह चौवालीस हजार, यहाँ पर चौवालीस हजार यहाँ पर है चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस पोस्ट है, समझ गए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों यदि हम लोग यहाँ पर बात करें तो देख लीजिए टेंथ पास बच्चे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लोकल लैंग्वेज इनको समझना और बोलना आना चाहिए। और यहाँ पर देखिए mathematics and English as a subject होना चाहिए। इसके बाद एप्लीकेशन जो शुरू है पंद्रह सात दो हजार चौबीस से, लास्ट डेट है पंद्रह आठ दो हजार चौबीस और इसका जो एग्जाम फी का लास्ट डेट है वह पंद्रह आठ दो हजार पाँच आठ दो हजार चौबीस है। तो दोस्तों पंद्रह जीरो सात दो हज़ार चौबीस से लेकर, समझ गए, और पाँच आठ दो हज़ार चौबीस इसका लास्ट डेट है। सौ रुपया लगेगा जनरल और ओबीसी को, बाकी एस सी एस टी को एक रुपया भी नहीं लगेगा। करेक्शन का डेट आएगा, यदि और आप ऑनलाइन अप्लाई करने में गलती करते हैं तो आपको यहाँ पर करेक्शन का भी डेट दिया जाएगा छः से आठ अगस्त, और मेरिट लिस्ट जो आएगा वह आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा। उम्र की बात करें तो पाँच आठ दो हज़ार चौबीस इसकी उम्र की गणना है। एज लिमिट देख लीजिए अठारह साल से लेकर चालीस साल यहाँ पर दिया गया है, अठारह से लेकर चालीस साल यहाँ पर दिया गया है। तो अब दोस्तों इस भर्ती में यहाँ पर देख लीजिए साफ साफ इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस में लिखा है the application will be shortlisted engagement on the basis of system generated merit list. समझ गए, ये जो आप जब ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा, जब अपना आप टेंथ का परसेंटेज डालिएगा तो उनका जो कंप्यूटर सिस्टम है वो उनका जो एक सूत्र है, एक उनका जो है उस सूत्र के अनुसार उनका जो एक है, समझ गए, उनका जो एक ट्रिक है उस ट्रिक के अनुसार देखिए यहाँ पर दिया है shortlisted for engagement of the basis of a system generated merit list. तो सिस्टम द्वारा जनरेटेड मेरिट लिस्ट आएगा और the merit list will be prepare on the basis of marks obtained conversion of grade points marks as applicable. और यहाँ पर बताया गया है on secondary school examination tenth standard किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से परसेंटेज ऑन द एक्यूरेसी फोर। समझ गए दोस्तों, तो यहाँ पर बताया गया है कि इसमें जो सिस्टम जो एप्लीकेशन को मेरिट लिस्ट जनरेट करेगा वह टेंथ बेसिस पर होगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों काफी सारे स्टूडेंट जो इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई कर रहे थे उनका कमेंट था कि भाई इस भर्ती में कितने प्रतिशत वाले बच्चों का सिलेक्शन होता है। तो दोस्तों देखिए, हम आप लोगों को इस वीडियो में बता रहे हैं कि हम किसी को डिमोटिवेट नहीं कर रहे हैं। भाई आपका जितना भी परसेंटेज है आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए, लेकिन भाई जिस भी स्टूडेंट का टेंथ में किसी भी बोर्ड से अस्सी प्रतिशत से जिनका ऊपर है, समझ लीजिए भाई उनका यहाँ पर सिलेक्शन का चांस है। समझ गए दोस्तों, अस्सी प्रतिशत से जिनका ऊपर है, अस्सी प्रतिशत से जिनका ऊपर है भाई समझ लीजिए उनका यहाँ पर चांस है। यदि आपका अस्सी है, समझ लीजिए अस्सी है, उनासी है, या समझ लीजिए पचहत्तर, लास्ट लेटेस्ट समझ लीजिए पचहत्तर प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत लेटेस्ट सबसे यदि नीचे आएंगे तो पचहत्तर प्रतिशत, यदि ऊपर जाएंगे तो अस्सी से लेकर पचासी प्रतिशत में जिसका भी अंक है भाई टेंथ में, समझ गए, समझ लीजिए उनका सिलेक्शन इस भर्ती में कंफर्म है। बशर्ते उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो उनका मेडिकल जो भी पॉइंट्स चेक किए जाएंगे, जो भी उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना चाहिए, ये सारे ओरिजिनल होना चाहिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन भाई पचहत्तर से ऊपर और अस्सी से के बीच में 80 प्रतिशत से समझ लीजिए ऊपर आपका यदि नंबर है, हम सबसे नीचे पचहत्तर माने हैं, समझ गए, क्योंकि पोस्ट ज़्यादा है, लेकिन भाई अप्लाई भी काफ़ी होगा क्योंकि इसमें उम्र है 18 से 40। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पिछले बार जो काफ़ी बच्चे जो सिलेक्शन लिए हैं या जिनका हुआ है, तो भाई 80 प्रतिशत उनका टेंथ में था, तब जाकर दोस्तों उनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है इसमें। लेकिन इस बार पोस्ट की संख्या काफ़ी है तो आपको ले सकता है, तो 75 पे लेगा तो दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी होगी। तो दोस्तों यदि टेंथ में यदि मार्कशीट की टेंथ में यदि प्रतिशत की बात करें तो हमने आपको बता दिया 75 आपको सबसे नीचे रहेगा और 80 जो है रहेगा 80 प्रतिशत। समझ गए, पिछले बार 80 प्रतिशत वाले बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ था, तो इस बार पोस्ट की संख्या ज़्यादा है, फिर भी समझ लीजिए यहाँ पर छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, उनासी, अस्सी, इक्यासी, बिरासी, पचासी तक दोस्तों इस बार जाने की संभावना है। तो दोस्तों यदि इसमें समझ लीजिए यदि आपका अस्सी प्रतिशत है तो समझ लीजिए आपका कंफर्म है, आपका सिलेक्शन इस भर्ती में हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये भर्ती टेंथ लेवल की है। तो मेरे प्यारे भाइयों यदि आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए, लिंक एक्टिवेट हो चुका है। और आप लोगों को पता है कि पाँच आठ दो हज़ार चौबीस इसका लास्ट डेट है, कलेक्शन का डेट सात तारीख तक होगा। तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक दोस्तों।